बॉलिवुड राक्टर सुशान सिंग राजपूत अब दुनिया से अलविदा हो चुके हैं। उन्होंने 14 जून को अपने बांदरा वाले फ्लाट में फासी लगा कर आत्मत्या की थी। आक्टर की मौत के बाद उनके फैंस में काफी गुसा देखने को मिल रहा है। सोशल मीडिया के जरिये यूजर्स बॉलिवुड को बुरा भला बोल रहे हैं। बॉलिवुड पर भी कई आरोप लगाये जा रहे हैं। वहीं अब आक्टरेस विया चक्रवर्ती के खिलाफ बिहार में मुकदमाद दर्ज किया गया है। रिया पर सुशांत को आत्महत्या के लिए उक्साने का आरोप लगाया गया है। रिया पर आरोप लगाया गया है कि उन्होंने सुशांत सिंग राजपूत का आर्थिक और मानसी कुरूप से शोशन किया है। मुझफरपूर सदर थाने के पता ही निवासी कुंदन कुमार ने शनिवार को CGM कोट में यह मुकदमा दर्ज करवाया जिस पर 24 जून को सुनवाई होगी। याचिका करता के वकील ने कहा कि मेरा क्लाइन सुशांत सिंग राजपूत का बहुत बड़ा फैन था और उनकी मौत से गहरे सदमे में है। गौर तलब है कि सुशांत सिंग राजपूत की आत्महत्या के मामले में मुझफरपूर में CGM की अदालत के समक्ष ये दूसरी याचिकाद दायर हुई है। इस से पहले स्थानिय वकील सुधीर कुमार ने सलमान खान, संजी डीला भनसाली, आधित्य चोप्रा, एकता कपूर और करण जोहर के खिलाफ याचिकाद दायर की थी। बॉलिवड की इन हस्तियों पर आरोप लगाया गया था कि इन्होंने सुषान सिंग राजपूत के करियर में अर्चने पैदा की थी जिससे वह मानसिक तोर पर तूट गये थे। आपको बता दें कि बीतों दिनों रिया ने पुलिस को बयान दिया है कि दोनों जल्द ही एक घर लेने वाले थे और साल 2020 के आखिर तक दोनों शादी के बंधन में भी बंधने वाले थे। रिया ने पुलिस को बताया कि सितंबर 2019 में दिल बिचारा फिल्म पूरी करने के बाद से सुषान्त को डिप्रेशन होने के संकेत मिलने लगे थे। का अलग ही मूड रहता था। रिया ने बताया कि जब तक मैं सुषान्त के पास रही तब तक उन्होंने उनका खूब खयाल रखा लेकिन एक समय के बाद सुषान्त ने खुद अकेले रहने की बात की और उन्हें घर भेज दिया। अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें। ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे बॉलिवुड और टीवी से जुड़ी बिग निउस हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल। बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग। फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंटुवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24